हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि एक नया सेलर्स जिसको कुछ भी पता नहीं होता है अमेजन पे, वो कैसे उसका एक प्रोडक्ट अमेजन पे ऐड कर सकता है। मान लीजिए ऑलरेडी उसका कोई प्रोडक्ट ऑलरेडी अमेजन पे है, उसको वो कैसे लिस्टिंग कर सकता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जब आप प्रोडक्ट ऐड करने के लिए सोच रहे हैं आपका इन्वेंटरी पे, फर्स्ट क्राइटेरिया ये है कि प्रोडक्ट अमेजन पे है या नहीं है। मान लीजिए प्रोडक्ट अमेजन पे नहीं है तो आपको नया प्रोडक्ट एक ऐड करना पड़ेगा। मान लीजिए ऑलरेडी अमेजन पे लिस्टिंग्स है व वो प्रोडक्ट है, तो आप क्या कर सकते हैं ना, प्रोडक्ट को मैपिंग करके सेल कर सकते हैं। मैपिंग का मतलब एक लिस्टिंग पे पांच सेलर सेल कंप्लीट करके सेल कर सकते हैं। चलिए हम लोग फर्स्ट बात करते हैं कि एक नया प्रोडक्ट कैसे ऐड कर सकते हैं आप। जब नया प्रोडक्ट ऐड करने का बात आती है, आपको तीन चीज आपको जरूरी पड़ता है। एक है प्रोडक्ट का यूपीसी कोड, या मान लीजिए प्रोडक्ट पे यूपीसी कोड नहीं है, आप उस वो प्रोडक्ट के लिए GTIN exemption ले सकते हैं। जिनको GTIN exemption कैसे लेना है पता नहीं है, मैंने एक वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, आप वहां जाके देख सकते हैं। सेकंड हो गया प्रोडक्ट का इमेजेस। थर्ड हो गया कि प्रोडक्ट का डिटेल्स, जैसे कि उसका स्पेसिफिकेशन हो गया। ये तीनों जब आपका पास अवेलेबल हो जाती है, आप क्या कर सकते हैं ना, प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। मैं अभी जो प्रोडक्ट आपको ऐड करके दिखाऊंगा, ये प्रोडक्ट का ऊपर यूपीसी कोड नहीं था, तो मैंने क्या किया था ना, एक GTIN exemption लेके रखा हूं उसी ब्रांड के लिए। देखिए मैंने आपको दिखा देता हूं कि मेरा जो GTIN exemption है ये ऑलरेडी अप्रूव हो चुका है। तो मैं क्या कर सकता हूं ना, उसी ब्रांड का ऊपर, उसी कैटेगरी का ऊपर मैं एक प्रोडक्ट ऐड कर सकता हूं। उसके लिए मेरे को जाना पड़ेगा इन्वेंटरी, देन उसका बाद जाना पड़ेगा ऐड ए प्रोडक्ट। जब ऐड ए प्रोडक्ट का ऊपर क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन जाता है I am adding a product not sold on Amazon, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। देखिए ये जो पेज लोड हुआ है उसमें हम मेरे को बता रहा है कि फर्स्ट आप कौन सा कैटेगरी का ऊपर आप सेल करेंगे प्रोडक्ट को, वो कैटेगरी सिलेक्शन कीजिए। जब मैंने आ, आ, मेरा जो प्रोडक्ट है, मैंने जो सेल करने के लिए जो प्रपोज किया था अमेजन को, मैं होम एंड गार्डन का GTIN exemption लिया था, मतलब मेरा जो प्रोडक्ट मैं सेल करूंगा होम एंड गार्डन कैटेगरी पे आता है। तो यहाँ पे जो कैटेगरी है मेरा होम एंड किचन हो गया। मैंने आ, क्या किया ना, कैटेगरी सिलेक्ट किया, देन कुछ सब कैटेगरी लोड हुआ। सब कैटेगरी का ओपन होने के बाद सब कैटेगरी का भी सब कैटेगरी होता है, आप ऐसे करके जा सकते हैं। बट मान लीजिए मैंने आपको दिखाने के लिए मैं क्या करता हूँ, जो सब सब कैटेगरी है मैं उसको सिलेक्ट करता हूँ अदर होम एंड किचन, यही वाला मान लीजिए मेरा कैटेगरी है, इसी कैटेगरी का ऊपर मैं मान लीजिए प्रोडक्ट बेचना चाह रहा हूं, तो मैं इसी कैटेगरी को सिलेक्ट करता हूं। जब आप कैटेगरी सिलेक्ट कर लेते हैं तो एक पेज लोड होता है जहां पर आपको प्रोडक्ट का डिटेल्स डालने के लिए बोलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इमेज का भी टैब है, ऑफर्स का भी टैब है, वेरिएशन का भी टैब है। और मान लीजिए आप और भी ज्यादा आप इंफॉर्मेशन देना चाह रहे हैं तो एक मान लीजिए आप एडवांस व्यू आप ओपन करेंगे, बहुत सारा और भी टैब्स ओपन हो जाएगा, जो कि मैंडेटरी नहीं है, बट आप चाहें तो उसको भर सकते हैं। मैं एडवांस व्यू ओपन कर दिया हूं, जिसके चलते क्या होगा, मैं आपको ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन दे सकता हूं हर फील्ड का ऊपर। प्रोडक्ट डिटेल्स फिलअप करने से पहले मैं कुछ चीज आपको दिखा देता हूं, जिसके चलते आपको समझने के लिए आसान होगा। मैं एक लेके चलता हूं एक प्रोडक्ट पेज को। ये जो मैं आपको दिखा रहा हूं उसको बोलते हैं प्रोडक्ट टाइटल या प्रोडक्ट नेम। जो फील्ड यहाँ पे आप डालेंगे, यहाँ पे जो डालेंगे ये कहाँ डिस्प्ले होगा, नहीं यहाँ पे डिस्प्ले होगा। सेकंड बात देखिए, जो इमेजेस है यही सेक्शन पे शो होगा। देखिए इमेज पे जूम, जूमिंग हो रहा है, उसका मतलब यह है कि जो प्रोडक्ट का जो इमेज का जो साइज है मोर देन 1000 इंटू 1000 पिक्सल्स है। सो ये क्या है, जूमिंग फीचर्स काम कर रहा है यहाँ पर। उसको बोलते हैं बुलेट पॉइंट। ये आपको एक फील्ड मिलेगा जहां पर आप प्रोडक्ट का इंपोर्टेंट फीचर्स डाल सकते हैं। तो ये हो गया आपका प्रोडक्ट का बुलेट पॉइंट। फोर्थ में क्या है ना, ये हो गया ना प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन, जो प्रोडक्ट का डिटेल्स बताता है। और एक इंपॉर्टेंट चीज है कि प्रोडक्ट का वेरिएशंस भी है। वेरिएशंस का मतलब ये हुआ, एक ही पेज पे आप जितना सारा क्वांटिटी है, अलग अलग क्वांटिटी प्रोडक्ट का आप दे सकते हैं। और भी जितना सारा आप इंफॉर्मेशन डालेंगे ये सब यहाँ पे शो होगा। जैसे कि प्रोडक्ट का डायमेंशन हो गया, मैन्युफैक्चर कौन है, कौन सा कंट्री से आया है, और आइटम वेट कितना है, डायमेंशंस क्या है, नेट वेट क्या है, जितना सारा आप डालेंगे वो सब यहीं पे दिखेगा। तो अभी हम लोग चलते हैं कि प्रोडक्ट का डिटेल्स फिलअप करने के लिए। फर्स्ट यहाँ पर फील्ड मिलता है प्रोडक्ट आईडी। प्रोडक्ट आईडी का मतलब ये हुआ जो आपका यूपीसी कोड है, ये वाला यूनिक कोड होता है। या आपका पास, मेरा पास तो है नहीं, तो मैं ये वाला फील्ड छोड़ देता हूँ। ये वाला फील्ड देखिए डिजेबल होकर रहा है, इसीलिए कि मैंने GTIN exemption ऑलरेडी इसी कैटेगरी का ऊपर ले चुका हूं। मान लीजिए जिसको ये रेड मार्क करके दिखा रहा होगा, तो यहाँ पर देखिए नीचे एक ब्रांड का फील्ड है, ये वाला ब्रांड का फील्ड आप फिलअप कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली डिजेबल हो जाएगी। यहाँ पे सेकंड पे आपको आता है आइटम नेम। आइटम का नेम मतलब आइटम का नाम क्या है, आप यहाँ पे भी भर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं भरता हूं नीम ऑयल।
लेट से क्वांटिटी मैं दे देता हूँ 500 ml। मैंने यहाँ पे आपको एग्जाम्पल का तरह आपको दिखा रहा हूँ, बट आपको कैसे प्रोडक्ट टाइटल लिखना है, डिस्क्रिप्शन कैसे लिखना है, मैंने एक वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं। देन उसका बाद आता है कंट्री ऑफ ओरिजिन, ये भी मैंडेटरी है। ये मान लीजिए मेरा कंट्री ऑफ ओरिजिन इंडिया है तो मैं इंडिया सिलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर ब्रांड मान लीजिए है X Y Z. Then manufacturer मान लीजिए मैं कुछ भी डाल देता हूँ। नंबर ऑफ आइटम्स मान लीजिए मेरा पास एक बॉटल्स है तो मैं एक ही डालूंगा। तो कलर नेम भी मैं डाल सकता हूँ, आपका हिसाब से आप डालिए कि क्या है क्या नहीं है। देखिए यहाँ पर है इंक्लूडेड कंपोनेंट्स, मेरा नीम ऑयल 500 ml का है तो मैंने नीम ऑयल 500 ml डाल रहा हूँ। इंक्लोजर मटेरियल्स, प्लास्टिक बॉटल मेरा पास है तो मैं प्लास्टिक डाल देता हूँ। आइटम टाइप नेम, मान लीजिए आइटम टाइप नेम पे आप जो भी चाहें डाल सकते हैं, ऑर्गेनिक में डाल दिया, ऑर्गेनिक नीम ऑयल। साइज में आप मान लीजिए मैंने जो भी है मैंने मान लीजिए डाल देता हूँ। मैन्युफैक्चरिंग कॉन्टैक्ट, आप आपका फोन नंबर मत दीजिए बट आपका फैक्ट्री एड्रेस जो है आप दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं कुछ भी डाल देता हूँ। देन उसका बाद प्रोडक्ट का डायमेंशन का मतलब ये हुआ कि जो एक्चुअली प्रोडक्ट का डायमेंशन है आप वो डाल सकते हैं। इसके बाद यूनिट मैंने सिलेक्ट कर लेता हूँ सीएम पे। यूनिट काउंट, एक डब्बा पे कितना क्वांटिटी रहेगा तो एक ही क्वांटिटी में डाल देता हूँ। यूनिट क्वांटिटी जो है एक काउंट हो जाता है। मैंने जब सारे कुछ फिलअप कर दिया, देखिए यहाँ पे जो रेड मार्क ऐसे ऑफर जैसा दिखा रहा था वो अबोलिश हो चुका है। देन मैं चलता हूँ वेरिएशन का तरफ। तो वेरिएशन को मैं छोड़ देता हूँ क्योंकि मेरा प्रोडक्ट है जो है 500 का नीम ऑयल है, उसका कुछ वेरिएशन मान लीजिए मेरे पास है नहीं। देन मैं चलता हूँ ऑफर का पास। ऑफर का पास में एक आता है स्टैंडर्ड प्राइस। स्टैंडर्ड प्राइस का मतलब ये हुआ कि आप कितने प्राइस में बेचना चाह रहे हैं। मान लीजिए मैंने उसको 200 में बेचना चाह रहा हूँ, 200 रुपीज में, तो 200 डाला। और सेकंड में आपको मिलता, मिलेगा सेलर एसकेयू। सेलर एसकेयू का मतलब यह है कि आप आपका प्रोडक्ट का कुछ कोड कीजिए। जैसे कि मान लीजिए मैं एक कोड को दे देता हूं, नीम ऑयल 500 ml, ये मान लीजिए मेरा एसकेयू हो गया। तो आप ऐसा वाला कोड दीजिए जिसका चलते आपको पता चल जाए कि आपको कौन सा प्रोडक्ट भेजना है। ये वाला sale start date, sale end date और सेल प्राइस, ये वाला फिलहाल आप फिलअप मत कीजिए। उसका एक्चुअली मैं आपको समझा देता हूँ। उसका मतलब ये है कि आप मान लीजिए आप पाँच दिन का बाद आप सेल स्टार्ट करना चाह रहे हैं और इतना प्राइस पे सेल करने के लिए चाह रहे हैं कि टेम्परेरी कम प्राइस में आपको सेल करने के लिए, वो छोड़ दीजिए, अभी नया सेलर्स के लिए वो फायदा मत नहीं होगा। देन उसका बाद आता है क्वांटिटी। मान लीजिए मेरे पास दस क्वांटिटी है, मैं दस क्वांटिटी दे देता हूँ। उसका बाद क्या है, हैंडलिंग टाइम, हैंडलिंग टाइम का मतलब ये हुआ कि मान लीजिए आपके पास एक ऑर्डर आया, आपको एक दिन या दो दिन या तीन दिन लगता है उसको प्रोसेसिंग करने के लिए, पैकेजिंग, और कहीं से मान लीजिए आप सामान लेके बेच रहे हैं तो वहां से लाना, पैकेजिंग करना, पैकेजिंग करके उसको हैंडल, हैंडल जो पैकेजिंग करके उसको शिप करना, ये जो टाइम लग, लगता है आपको, ये होता है handling time. Handling time by default two to three days रहता है, आप उसको मान लीजिए थ्री डेज कर देता हूं मैं। Then item condition, item condition new पे मैं मान लीजिए सेल करता हूं तो आइटम कंडीशन न्यू रहेगा। और एक है रीस्टॉक डेट। यहाँ पे मान लीजिए आपको कोई डाउट होता है, ये जो क्वेश्चन मार्क है उसका ऊपर मान लीजिए आप कर्सर रखेंगे तो ये आपको हिंट्स दे देगा। तो इस गिफ्ट आर अवेलेबल, उसको नो, जो नया सेलर्स के लिए वो ये सब चीज लफड़ा में मत फंसीए, आप उसको नो ही कर दीजिए या वैसे ही छोड़ दीजिए उसको। नेक्स्ट पॉइंट है product tax code. Product tax code का मतलब ये है कि आपका प्रोडक्ट में मान लीजिए दो परसेंट लगता है, पांच परसेंट लगता है, ट्वेल्व परसेंट लगता है या एटीन परसेंट लगता है। जो भी आपका जीएसटी है, परसेंटेज ऑफ जीएसटी, आप उसमें जो कोड, मान लीजिए इसमें आप क्लिक करते हैं, कुछ कोड वाला आता है ना, उसी कोड का हिसाब से आप सिलेक्ट करेंगे। तो ये वाला जो कोड्स आपको मिलेगा, तो कोड्स का हिसाब से आपका कितना परसेंटेज क्या है मैं आपको दिखा दूंगा। उसको जानने के लिए आपको जाना पड़ेगा, देखिए सेटिंग, सेटिंग का बाद अकाउंट इन्फो, अकाउंट इन्फो का बाद आपको जाना पड़ेगा मैनेज जीएसटी सेटिंग्स। देन आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिफॉल्ट प्रोडक्ट टैक्स कोड। यहाँ पे मान लीजिए आप क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे एक view all product tax code and GST rates, यहाँ पे मान लीजिए आप क्लिक करेंगे, देखिए ये वाला जो पेज लोड हुआ ये वाला दिखा रहा है। देखिए इन जेन एग्जाम्प्ट जीरो परसेंट है, जेन सुपर रिड्यूस फाइव परसेंट है। जो भी आपका प्रोडक्ट का टैक्स कोड होगा, मान लीजिए ट्वेल्व परसेंट है तो आपको ये वाला कोड आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, फाइव परसेंट है ये वाला कोड सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसी हिसाब से आपका जो भी टैक्स कोड होगा यहाँ पे क्लिक करके आप सिलेक्ट कर सकते हैं। देन उसका बाद क्या हुआ, मैक्सिमम ऑर्डर क्वांटिटी। उसका मतलब ये हुआ कि एक ऑर्डर पे मैक्सिमम कितना क्वांटिटी आप दे सकते हैं। एक बंदा आया, बोला कि मेरे को 200 स्टॉक दे दीजिए। हाँ, आपका पास स्टॉक है, आप दे सकते हैं, बट कभी-कभी ऐसे भी सिचुएशंस आता है, आप चाहते हैं नहीं मेरे को, मैं 200 कस्टमर को टच करूंगा, एक कस्टमर को नहीं दे सकता हूं, तो आप उसमें लिमिट लगा सकते हैं। मैक्सिमम मान लीजिए आप एक कर देंगे तो एक ऑर्डर पे एक ही क्वांटिटी सेल हो सकती है, दो क्वांटिटी कभी नहीं ले सकता। देन एचएसएन कोड, यहाँ पे आपका जो प्रोडक्ट का जो एचएसएन कोड है आप जीएसटी के हिसाब से लगा सकते हैं, नहीं तो फिलहाल आप छोड़ सकते हैं, कोई इशू है नहीं उसमें। देन आते हैं हम लोग shipping template. Shipping template, template का मतलब ये है कि मान लीजिए आप कोई सेल्फ शिप कर रहे हैं, जब आप सेल्फ शिप कर रहे हैं तो सोच रहे हैं कि नहीं वाटर बॉटल के लिए दस रुपया मेरे को शिपिंग चार्जेस लेना है, मान लीजिए कोई एक जार, बड़ा जार भेजता हूँ, उसके लिए दो सौ रुपया मेरे को शिपिंग लेना है, तो आप यहाँ पे शिपिंग टेम्पलेट में सेटिंग कर सकते हैं। फिलहाल मान लीजिए आप इजी शिप में सेल करना चाह रहे हैं, उसको आप छोड़ सकते हैं। ये ऑफर स्टार्ट डेट ये वाला छोड़ दीजिए। मैक्सिमम रिटेल प्राइस एमआरपी आपको यहाँ डालना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे एक रेड मार्क है और यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड प्राइस मान लीजिए मैं हटा देता हूँ, ये एक रेड मार्क मिलेगा। टोटली ये वाला पेज पे आप दो ही फील्ड मान लीजिए फिलअप करेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा, बट आपको जितना इंफॉर्मेशन आपका पास है वो भरने से लिस्टिंग का विजिबिलिटी और कस्टमर का जो ट्रस्ट है वो बढ़ता है, तो आप जितना चाहे भर सकते हैं। तो ये वाला जो मेरा था एमआरपी, जो स्टैंडर्ड प्राइस 200 पे मैं सेल करना चाह रहा था, और ये जो मेरा एमआरपी है ये मान लीजिए मेरा 300 है। इसमें और एक तो आता है फुलफिलमेंट चैनल। इसमें क्या है, I will ship the item myself but merchant fulfil. मतलब ये हुआ कि अमेजन का दो सिस्टम से सेल होता है, एक है एफबीए का, एफबीए पे आप मान लीजिए प्रोडक्ट रखे तो Amazon will ship and provide customer service. मान लीजिए आपका पास प्रोडक्ट है, अमेजन जो आप प्रोडक्ट भेजेंगे तो ये हो गया मर्चेंट फुलफिल। तो ये वाला मान लीजिए आप करना चाह रहे हैं तो उसी हिसाब से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैं प्रोडक्ट का शिपिंग करूंगा, जो भी कुछ कस्टमर सर्विस मैं ही दूंगा, तो मैं क्या सिलेक्ट किया हूं ना, I will ship, ship this item myself. Then उसका बाद ये वाला टैब कंप्लीट हो गया। कॉम्प्लियंसेस का टैब जो है ये इसमें इतना मैंडेटरी फील्ड है नहीं, आप चाहें तो थोड़ा देख के आप फिलअप कर सकते हैं, ऐसा कोई इशू है नहीं कि आप फिलअप नहीं कर सकते। इमेज टैब में बहुत सारा इसमें आप कितना फील्ड दे सकते हैं, नाइन इमेजेस आप दे सकते हैं एक प्रोडक्ट के लिए। तो यहाँ पे मान लीजिए आप अपलोड पे आप क्लिक करेंगे तो एक पॉपअप ओपन होगा। यहाँ पे जो भी आपका प्रोडक्ट का इमेजेस है आप वो दे सकते हैं। जितना सारा आप इमेजेस है आपका पास आप उसमें दे सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन। जब ये प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन का जो फील्ड है मैं आपको दिखा देता हूं, यहीं पर आपको शो होगा। जो भी आप डालेंगे तो यहीं पर शो होगा। उसका जो लिमिट है, कैरेक्टर लिमिट है, उसका लिमिट है 2000 कैरेक्टर्स। 2000 कैरेक्टर लिमिट्स में जो भी चाहे आप प्रोडक्ट के बारे में लिख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन अच्छा से कैसे लिखा जा सकता है, कैसे उसको डिजाइन किया जा सकता है, मैंने एक वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पे जाके चेक कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट क्या है ना, बुलेट पॉइंट्स। बुलेट पॉइंट्स यही वाला जो, जो सेक्शन है, ये वाला सेक्शन पे आएगा। ये मैंने आपको पहले बताया था कि बुलेट पॉइंट, पांच बुलेट पॉइंट आप डाल सकते हैं। देखिए मैंने मान लीजिए कुछ डालता हूं, ऐड मोर करता हूं, और कुछ डालता हूं, ऐड मोर करता हूं, ऐसे करके आप डाल सकते हैं। ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है जो डॉटेड वाला, ये उसको डालने का कोई नेसेसरी है नहीं, ये ऑटोमेटिकली आ जाएगी। और नेक्स्ट फील्ड है लीगल डिस्क्लेमर्स। लीगल डिस्क्लेमर्स ये है कि प्रोडक्ट के बारे में कोई लीगल आप ये कोई नोटिफिकेशन देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। देन चलते हैं हम लोग कीवर्ड्स का ऊपर। ये सब मैंडेटरी फील्ड्स नहीं है, बट आप भरेंगे तो आपका लिस्टिंग का विजिबिलिटी होगा। यहाँ पर जो सर्च टर्म है उसको ऐसे भी बोला जाता है कि बैकएंड सर्च टर्म्स भी बोला जाता है, पर बैकएंड कीवर्ड्स भी बोला जाता है। उसका क्या जरूरत है कि मान लीजिए आप एक बॉटल सेल कर रहे हैं, वाटर बॉटल्स, हो सकता है वो मान लीजिए प्लास्टिक का भी बॉटल हो सकता है, तो ये वाला क्या बोल सकते हैं ना, प्लास्टिक बॉटल भी कोई बोल सकता है। जो चीज आप प्रोडक्ट टाइटल पे नहीं लिख सकते हैं तो उसको आप उसका जो सिमिलर नेम है आप वो बैकएंड पे डाल सकते हैं। जब आप ये वाला टर्म आप डाल रहे हैं तो मैंने एक वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूं कि कैसे अमेजन लिस्टिंग को ऑप्टिमाइजेशन किया जाता है, वो आप चेक कर सकते हैं। और उसका बाद अदर एट्रीब्यूट्स उसको छोड़ दीजिए, ऐसा कोई इंपॉर्टेंस है नहीं उसका। सब्जेक्ट मैटर्स छोड़ दीजिए। ये वाला जो यूज्ड फॉर यूज्ड उसको ये सब कोई माने इंपॉर्टेंस बात नहीं है। यहाँ पर इंपॉर्टेंस चीज ये है कि सर्च टर्म। देन उसका बाद चलते हैं मोर डिटेल्स पे। मोर डिटेल्स पे आपको शिपिंग वेट क्या है, पैकेजिंग वेट क्या है, बहुत सारा चीज छोटा मोटा चीज आपको मिल जाएगी। आप जो भी है आप यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं, आपको ये आसानी से फिलअप हो जाएगी, ऐसा कोई डिफिकल्टीज है नहीं उसी पेज पे। जो भी इंपॉर्टेंस था मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया हूं। तब ये देखिए जितना सारा टैब्स है कहीं पर भी मेरा एरर नहीं है। तो मैं मान लीजिए उसको क्या करता हूं, नीचे आ जाता हूं तो सेव एंड फिनिश का ऑप्शन से मेरे को मिलता है। मान लीजिए मैं सेव एंड फिनिश में क्लिक करता हूं, product already your updates has been submitted, मतलब ये बिना एरर से प्रोडक्ट मैंने ऑलरेडी ऐड कर दिया हूं। ये नियरली 15 मिनट्स का आसपास टाइम लेता है या उससे पहले भी वो हो जाता है। ये जब ये लिस्टिंग ऐड हो जाएगा यहाँ पर आपको क्या होगा ना, और देखिए मेरा पास एक ही प्रोडक्ट है और एक प्रोडक्ट ऐड हो जाएगा। मान लीजिए उसी पेज को मैं रिफ्रेश करता हूं, देखिए ऑलरेडी मैंने जो प्रोडक्ट ऐड किया था नीम ऑयल 500 ये ऑलरेडी आ चुका है। क्वांटिटी 10 था, प्रोडक्ट प्राइस मैंने डाला था। देखिए फी प्रीव्यू भी आ, आ गया। 200 पे मान लीजिए मैं सेल करता हूं तो ये मेरे को कितना रुपीस देना पड़ेगा ना, और 10 रुपीस देना पड़ेगा, मतलब 5% मेरे को कमीशन देना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर अभी सप्रेस दिखा रहा है। सप्रेस इसीलिए दिखा रहा है कि 100% ये लिस्टिंग जो है बिल्टअप नहीं हुआ है। ये जब इमेज का साथ सब कुछ रेडी हो जाएगा 15 मिनट का बाद, ये देखिएगा ये एक एक्टिव स्टेट दिखेगा। देखिए ये तो हम लोग प्रोडक्ट हम लोग ऐड कर दिए। तो अभी हम लोग चलते हैं कि जो प्रोडक्ट ऑलरेडी अमेजन पे है उसको मैं कैसे लिस्टिंग कर सकता हूँ।
तो जो प्रोडक्ट ऑलरेडी है, मेरे को वो प्रोडक्ट को मैपिंग करना है। ऑलरेडी अमेजन के पास ऑलरेडी ये प्रोडक्ट है, मतलब उसका एक ए I S N number मिलेगा। जैसे कि ये लिस्टिंग पर ऊपर आप देख सकते हैं, एक देखिए प्रोडक्ट डिटेल पे आपको एक ए I S N मिलेगा। ये ए I S N को आपको कॉपी करना है, यहाँ पे आपको जाना है ऐड ए प्रोडक्ट, देन यहाँ पे जो प्रोडक्ट नेम, जो सर्च बार आ रहा है वहां पे आपको पेस्ट करना है और सर्च करना है। ये ऑटोमेटिकली ये जो प्रोडक्ट है, जो प्रोडक्ट का हम लोग ए I S N डाले हैं, ये ऑटोमेटिकली आ जाएगी। देन यहाँ पे आपको क्लिक करना है न्यू सेल दिस प्रोडक्ट का ऊपर क्लिक करना है। जब आप सेल दिस प्रोडक्ट का ऊपर क्लिक करेंगे, देखिए एक पेज ओपन हो गया। तो यहाँ पे आपको प्रोडक्ट का जो इंफॉर्मेशन है आपको देना नहीं पड़ेगा, ओनली आपको चाहिए कि कौन सा प्राइस पे आप बेच रहे हैं, कितना क्वांटिटी आपके पास है, बस इतना सा आप मान लीजिए आप भर देते हैं तो ये आपका लिस्टिंग हो जाती है। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, देखिए मान लीजिए सेलर एसकेयू आपका जो भी आप प्रोडक्ट को कोड देना चाह रहे हैं तो सेलर एसकेयू दे दिए, देन कंडीशन आप न्यू दे दिए, देन योर प्राइस मान लीजिए 300 कर दिए, देन क्वांटिटी मान लीजिए 10 कर दिया, मैक्सिमम रिटेल प्राइस मान लीजिए 350 कर दिया, then I will ship this item myself. यहाँ पे मान लीजिए मैं सेव एंड फिनिश पे क्लिक कर देता हूँ, ये ऑलरेडी लिस्टिंग हो जाएगी। इसमें मान लीजिए मेरे को और थोड़ा इन्फॉर्मेशन देना है, जैसे कि मैंने मान लीजिए पैकेजिंग करूंगा उसका हो सकता है हाइट 5 cm होगा, मान लीजिए कोई दूसरे सेलर्स पैकेजिंग कर रहा है उसका हाइट हो सकता है 4 cm होगा। तो जो वेरिएबल पैरामीटर्स है जैसे कि पैकेजिंग वेट, पैकेजिंग डायमेंशंस, ये सब वगैरह वगैरह है, आप वहां पे डाल सकते हैं। देखिए एडवांस व्यू में आप मान लीजिए जाएंगे और कुछ ऑप्शंस आपको ओपन होगा, जैसे कि हैंडलिंग टाइम, हो सकता है कोई दूसरा सेलर 2 दिन पे दे रहा है, हम लोग उसको 5 दिन पे ले सकते हैं। तो हैंडलिंग टाइम्स, जो भी मैक्सिमम ऑर्डर क्वांटिटी कितना है और थोड़ा-थोड़ा बाकी इंफॉर्मेशन आप दे सकते हैं। तो देन आप क्या कर सकते हैं ना, सेव एंड फिनिश में मान लीजिए मैं अभी क्लिक करता हूं, your updates has been submitted, मतलब ये किस समय, कुछ समय के बाद ये ऑटोमेटिकली मेरा इन्वेंटरी को आ जाएगी। जब आपका लिस्टिंग एक्टिव हो जाएगा, आप देखेंगे यहाँ पर टोटली यही किताब को सेल करने के लिए एक सेलर तो यहाँ पर है और बाकी 2 सेलर्स नीचे हैं। तो ये ऐसे आपका भी लिस्ट उसका नीचे आ सकती है या आपका बाय बॉक्स भी मिल सकता है। तो मतलब ये लगभग आपका लिस्टिंग्स हो जाएगी। यहीं पे आज का वीडियो खत्म करते हैं। Thank you.